तो यहाँ पर क्लास टेंथ के एनसीईआरटी का मैथ का एक्सरसाइज यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग पाँच दशमलव तीन और पाँच दशमलव तीन का जो प्रश्न है वो है बारहवें नंबर का प्रश्न। बारहवें नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है कि ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांक का योगफल ज्ञात करें जो छह से विभाज्य है। अब पूर्णांक जो है ना वो धन पूर्णांक भी होता है और ऋण पूर्णांक भी होता है, हमको पता है। जैसे धन पूर्णांक की बात करें तो क्या होगा, धन पूर्णांक में बात करेंगे तो कोई भी पूर्णांक संख्या ले लो, पूर्णांक संख्या नहीं कोई भी पूर्ण संख्या ले लो, जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं मतलब ज़ीरो, ज़ीरो को छोड़ दो, एक दो तीन चार पाँच, ये सब का सब क्या है, धन पूर्णांक है। क्या है, धन पूर्णांक है। अब यहां पर बोला क्या जा रहा है कि ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांक लेना है जिस चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात करें जो छह से विभाज्य भी होना चाहिए। तो अगर हम बात करें छह से पूरा पूरा भाग लगने वाला पहला धन पूर्णांक कौन सा है, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, छह से विभाज्य धन पूर्णांक। अगर इस पर हम जाएंगे तो सबसे पहला जो धन पूर्णांक मिलेगा ये तो छह ही मिलेगा, छह में छह से भाग देंगे पूरा पूरी विभाज्य हो जाएगा। सात आठ नौ दस ग्यारह तो होगा नहीं, फिर बारह होगा। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ये टेबल पढ़ते हुए जा सकते हैं। छह दूनी बारह, छह त्रिक अठारह, छह चौका चौबीस, और ऐसे चालीस धन पूर्णांक लेने, कितने, चालीस धन पूर्णांक लेने। तो कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है, ये तो एक एपी बन जाएगा। क्यों बन जाएगा, क्योंकि छह से बारह के बीच में छह का अंतर, बारह से अठारह के बीच में छह का अंतर, अठारह से चौबीस के बीच में छह का अंतर, ये तो एक एपी बन रहा है। और इस एपी में कुल कितने पद होने वाले हैं, चालीस पद होने वाले हैं। नंबर ऑफ टर्म कितने होने वाले हैं, चालीस होने वाले हैं। इसका मतलब ये है कि छह से विभाज्य धन पूर्णांक, धन पूर्णांक एपी बनाते हैं, एपी बनाते हैं, जिसमें, जिसमें अगर हम बात करें ए का मान हम देखते हैं तो छः है, डी का मान देख रहे हैं छः का अंतर है तो छः है, और एन जो दिया है ना प्रश्न में वो दिया है चालीस धन पूर्णांकों का योग चाहिए, तो एन बराबर हो जाएगा चालीस। अब बाबू क्या पता है हमको, एपी के एन पदों का योग, एन पदों का योग, ये क्या लिखते हैं हम लोग, एस एन बराबर एन बट्टे two into two A plus N minus one into D, ये लिखते हैं, लिखते हैं कि नहीं लिखते, यही लिखते हैं ना। चलो जी, हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए एस फोर्टी, क्या चाहिए, एस फोर्टी चाहिए, यानी चालीस पदों का योग चाहिए। इसका मतलब जहां जहां एन है वो तो फोर्टी में बदल जाएगा। टू इंटू ए का मान छः, देखो यहां से ए का मान छः आ जाएगा, प्लस एन माइनस वन यानी कि फोर्टी माइनस वन हो जाएगा, और डी का मान यहां पर कितना दे रखा है, छः। आ जाओ जी, ये बीस दूना चालीस खत्म, बीस छः दूनी बारह प्लस उनचालीस और गुने में हो जाएगा छः। इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, बीस गुने बारह प्लस नौ छा के चौवन का चार हासिल पाँच और छत्री का अट्ठारह, अट्ठारह और पाँच कितना होगा, तेईस का तीन हासिल दो, दो सौ चौंतीस, मतलब बीस गुने बारह प्लस दो सौ चौंतीस, ये हो जाएगा तुम्हारा बीस गुने चार दो छः, तीन दो पाँच और दो, दो सौ छप्पन। अब इसको अगर मल्टीप्लाई करो, दो सौ छप्पन दूना कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह और ये जीरो का जीरो आ जाएगा। मतलब कहने का ये हुआ कि यहां से छह से विभाज्य चालीस धन पूर्णांकों का योग कितना निकलेगा तुम्हारा, इक्यावन सौ बीस निकलेगा। ये तुम्हारा सिंपल सा आंसर है, सिंपल सा क्वेश्चन, आसान।